हेलो एवरीबडी, वेलकम तो में चैनल, इस में टेरो 313, तो गाइस कैसे हैं आप सब लोग, आज हम दिखने वाले हैं, हूँ इस फॉलिंग इन लव विद यू, कौन है, जो आप लोगों से प्यार में, आपके प्यार में गिरफतार हो रहा है, ठीक है ना, हूँ इस पॉलिंग इन लव विद यू, यूर लव स्टोरी, डिडिंग देखेंगे, कॉलेक्टिव अनर्जी है, जेनरल है, फॉर अल साइंस, फॉर अल जेंडर्स, जो लोग चैनल पर नहीं हों है, डोंट फोर्गेट तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर, एंड प्रेस अल दा नोटिसिफिकेशन बेल, पर्सनल रिडिंग बुक करवाने के लिए, आप लोग मेरे इमेल पर कॉंटक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में साब डिटेल्स मेंचेन है, प्लीज चैक इट आउट, and follow me on my Instagram, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, so, stay positive, वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, ताकि रिडिंग्स की एनरजी साब से एक्स्चेंज हो सके, general energy है, so उसको आपने collective को, collective general की तना देखना है, don't take anything personal, okay, so, let's see, personal readings book करवाने के लिए, email पे contact कर सकते हैं, description में सब details mentioned है, please check it out, and follow me on my Instagram, so, stay positive, देखते हैं, सबसे पहले मैं अपना यहां पे astro cards यूज करूँगी, yeah, it's a astrology deck, देखने के लिए कि इस person का house कों सा strong हो सकता है, यहां इस person की कुछ personality, कुछ traits, कुछ star signs, क्या हो सकते हैं, let's see, देखते हैं, who is falling in love with you, who is falling in love with you, we have house four, okay, we have culture and family roots, home, peace and comfort, यह person बहुत ज़्यादा family oriented मुझे दिख रहे हैं, four house person की energy काफी strong हो सकती है, like a person बहुत ज़्यादा अपनी roots से बहुत ज़्यादा belong करता है, काफी ज़्यादा family oriented दिख रहे हैं, काफी ज़्यादा family's के close दिख रहे हैं, यह person अपने like घर के ऊपर बहुत ज़्यादा focus करने वाला है, like अपने peace और comfort को बहुत ज़्यादा पसंद करता है, ऐसा इंसान जिसको peace बहुत ज़दा पसंद है अपने comfort में ज़्यादा रहना पसंद करता है अपनी family को बहुत ज़दा like highlight करता है family की हुशी family को लेकर बहुत ज़़दा एक touchy रहना बहुत ज़दा emotional रहना ऐसा person है यह person And then we have house 12 Spirituality, Transcendence, Karma, Sacrificial, Service and Healing Yes, यह person spiritual बहुत ज़्यादा हो सकते है क्योंकि यह आप पे house 12 की बात हो रही है यह person कर्मा पे बहुत ज़्यादा बिलीव करने वाले है कि like हो सकता है कि इस इनसान को है कि हमेशा सब के साथ fear किया जाए किसी इनसान के साथ unfair ना किया जाए because इस परसन को कर्मा से बहुत ज़्यादा डर लगता है यह person healer हो सकते है spiritual journey पे हो सकता है यह person otherwise this person could be a light worker ऐसी एनरीव बहुत ज़्यादा spirituality से belong करता है star seed हो सकते हैं कुछ लोग service, like दूसरों की help करना service में हो सकता है like दूसरों के लिए दूसरों को guide करना दूसरों की help करना किसी तरह से कुछ charity हो सकते हैं यह person बहुत ज़्यादा करते हो यह पिर लोगों की healing करना किसी तरह से therapist हो सकता है यह person psychologist हो सकता है this person could be a astrologer too यह energy भी मुझे दिख रही है number 11 and 4 number 12 and 4 काफी important दिख रहा है number 11 भी कुछ लोगों के लिए important हो सकता है इस person का date of birth 4 यह 11 हो सकता है otherwise life path number 4 हो सकता है and 3 भी हो सकता है and then we have house 6 number 6 important हो सकता है we have establishing a foundation health, daily life and practice details यह person health consultant भी हो सकते है yes कुछ लोग nutritionist हो सकते है यह energy भी मुझे आ रही है लेकिन अपने self care करना अपनी health पे बहुँ ज़दा focus करना अपने diet को लेकर काफी conscious होना यह energy भी मुझे इस person की दिख रही है बहुँ ज़दा अपने आपको लेकर conscious diet को specially we have torus trust, patience and sensuality यह person मुझे बहुँ ज़दा दिख रहा है इस person है patience बहुँ ज़दा है it's a torus torus इस person का star sign हो सकता है yes यह इस person का torus in 12th house या torus in 6 house या 4 house हो सकता है यह person काफे ज़दा trust worthy person है like आप इस ऐसा person है जिस पर इस परस्ट किया जा सकता है बहुँ ज़दा patient है this person patience बहुँ ज़दा दिख रहा है patient बहुँ ज़दा है this person सबर करने वाला किसी भी ज़दा से जल्दबास हर बरी वाला person मुझे यह बिल्कुल भी नहीं देख रहा obviously guys it's a general energy ठीक है सब बाते जो हैं वो सब के जो उनसे आपके साथ जो भी person fall in love with यह हो रहा है वो सब के साथ सब चीज़े relate नहीं करेंगी ठीक है न because कुछ-कुछ लोगों के अंदर कुछ-कुछ qualities होंगी सब person के अंदर एकी qualities same नहीं हो सकती जो मैं सब चीज़े यहां पर बता रही हूँ but at the same time मुझे दिख रहा है यह person लोगों की तरफ sexually बहुत ज़दा attracted हो जाते है कुछ लोगों की तरफ से यह person वैसा भी है किसी की तरफ sexually, physically इनको attraction भी हो जाती है कफिसदा passionate energy यह किसी को लेकर obsessive हो जाना something like this ऐसी energy भी मुझे कुछ लोगों की तरफ से sense हो रही है इस person की side से anyhow, let's see from the tarot for more clarity सबसे ज़्यादा clarity तो हमें tarot से मिलती है देखते है who is falling in love with you यह तो कुछ उनकी personality हो गए कुछ उनकी house is strong जो थे, वो होगे कुछ उनकी star sign strong होगे अब मजीग देखते है हम लोग who is falling in love with you को person ही को होँ है basically who is falling in love with you your love story we have ten of cups it's a cancer pisces scorpio number ten one का फिए important देख रहा है we have five of pentacles and then we have king of cups two of cups beautiful energy and then we have page of pentacles torus, virgo, capricorn and bottom of the deck energy three of pentacles yeah again यहाँ यहाँ पर devil की energy है guys definitely यह person बहुत ही ज्यादा obsessive है obsession है इस person को like sexually, physically किसी इंसान की तरफ don't हो जाना ठीक है like बहुत ही ज्यादा seduction हो जाना किसी इंसान की तरफ खुद भी यह person देखने में बड़ाई charming बड़ाई beautiful बड़ाई sexy सा है and also दूसरों की तरफ भी इनको यही चीज ज्यादा attract करवाती है तो यह person जो भी है definitely हो सकते है आप काफी ज़्यादा beautiful हो काफी ज़्यादा इनको sexy दिखते हो और अभी कही न कही इनको बहुत ज़्यादा आपकी तरफ attraction दिख रही है यह person कुछ लोगों का working place से है with the three of pentacles and with the five of pentacles I think you guys are doing this work on the same place या वहाँवे भी इस person को आप से obsession हो सकता है किसी तरह से दूर दूर से इस person को आप एक बड़ा cherry on the top strawberry cherry type की energy दे रहे हो यह सा red red is all about passion बड़ी fire सी एक लगी विया इस person इस सा Capricorn energy number 16 number 7 काफी important दिख रहे है number 10, number 1, number 5, number 3, number 2 यह important दिख रहे है 20+, 30+, इस person की age हो सकती है yes, 21, 22, 23, 27, date of birth यह energy मुझे दिख रही है कुछ लोग 20+, हैं और कुछ लोग 30+, हैं बट यह जो भी person है कुछ लोगों की तरफ से यहां तो यह आपकी working place से है जिसके साथ इस ताइम आप कोई collaboration कर रहे हो यहां पिर आप teamwork कर रहे हो यहां पिर किसी तरह का project कर रहे हो कुछ लोगों की साइट से मुझे आ रहा है कि यह जो भी है यहां तो यह person बहुत ज़्यदा कोई chef है cooking skills इस person की काफी अच्छी हो सकती है maybe you guys are doing work on the same restaurant or bakery यह energy भी आ रही है मुझे yes but energy आ रही है जैसे कि guys यह person कुछ लोगों की साइट से ऐसा इनसान है जिसके साथ इस ताइम आपका कोई contact नहीं है इस person की baking skills बहुत ज़्यदा अच्छी हो सकती है yes but mostly energy आ रही है जैसे यह इनसान वो है जिसके साथ अभी आपका कोई contact नहीं है with the five of pentacles आपका इस time इसके साथ कोई contact नहीं है सब चीज़े एंड अप हो चुकी हुई है और आप इस person को ignore कर रहे हो जिसकी वज़ा से यह person बहुत ही ज़्यादा left out feel कर रहे है और यह आपकी attention के लिए इस time काफी ज़्यादा मुझे लाग रहा है तरप रहा है इस person को आपकी addictions ही में सूस हो रही है आप जिसना भी इस person को ignore कर रहे हो जितना भी ज़्यादा इस person से आप बाग रहे हो क्योंकि past में दिख रहे है कुछ लोगों की तरफ से हो सकते है आपने इनको काफी chase की है और यह person run करता रहा है बट अभी आप लोगोंने इनको chase करना छोड़ दी है जिसकी वज़ासे इनको बहुत ज़्यादा यह चीज़ जो है वो ignore जो trigger कर रहा है that's why यह काफी left out feel कर रहे हैं आपकी side से लेकिन यह आप से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं obsession है, addiction है आप लोगों को लेकर काफी seduction सी हो रही है आप इस person को बहुत ज़्यादा seduce कर रहे हो हो सकता है इस time आप लोग अपने आप पे काफी work कर रहे हो यहाँ पिर आप लोग काफी ज़्यादा attraction इनको दिख ली है काफी passion, काफी ज़्यादा sexy दिख रहे हो की energy दो रही है, अगर इन्होंने आपको ignore किया यहाँ बागते रहे हैं हमेशा आप से तो आप लाग रहा है जैसे ही आपको message कर गे उस चीजों की माफी माँगना चाते है क्योंके definitely they are addicted towards you, that's why with a two of cups and with a king of cups and with a ten of cups, definitely यह person को आपके साथ एक strong soulmate energy में सूस हो रही है, इनको लगता है कि आप दोनों एक दूसरे की तरफ mutually attracted हो and two of cups का card अपने आप में ही एक ऐसा card है कि this person is totally fall in love with you, यह आपके साथ partnership करना चाते है, they really wanna date you they really wanna spend some quality time with you इनको लगता है आप दोनो जो हो, आप two bodies हो लेकिन आपका one heart है ठीक है, you have two souls but one heart ऐसी energies दिखरी है इनको, it's a very strong soulmate energy कि आपके साथ meeting करना चाते है आपसे one on one बात करना चाते है heart to heart conversation करना चाते है क्योंकि इनको आपसे बहुत प्यार है अपने emotions इनोंने बहुत ज़्यदा control की हो है with the devil and with the king of cups emotions बहुत ज़्यदा control की हो है उरतना ही ज़्यदा ये आपकी तरफ obsessively romantically attract होते जा रहे है जितना ज़्यदा ये अपने emotions control करें because काफी ज़्यदा pathetic हो रहे हैं आप लोगों को लेकर, काफी genuine feelings हैं जो आपको बताना चाते हैं अपनी it's a devilish energy जी तो काफी ज़्यदा इनको गुसा भी आ रहे है अपने emotions control कर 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 के जितना वो आप से love करते हैं and with the ten of cups definitely they really wanna make you their life partner आपके साथ family बनाना चाते हैं और ये dream भी यही कर रहे हैं कि आपके साथ इनकी family बनें आपके साथ ये person future देखते हैं क्योंकि एक secure connection एक secure relationship इनकी आपके साथ बन सकती है and with the three of pentacles definitely आपके साथ team work करना चाते हैं कुछ लोग हो सकता है like past में आप एक दूसरे के साथ definitive work कर रहे थे लेकिन किसी तरह से आपके अपने आपस के कोई clashes की वज़ा से चीज़े इस time disturb हो चुकी है काफी तो ये दुबारा से आपके साथ partnership करके relationship में आके आप भी इन से love करते हैं और ये भी आप से love करते है energy तो यहां बहुत ज़दा strong दिख रही है क्योंकि यहां बे two of cups के energy है कुछ लोगों की तरफ से ये आपके पने friend भी हो सकते है yes काम हो सकता है आपका काफी effect की है business काफी effect की है इसकी वज़ा से आगे दुबारा ये आपकी तरफ आगे जो भी नोंने बुरा किया माफी मांग के आगे दुबारा से आपके साथ काम करना चाते है yes business partnership भी आपके साथ हो सकते है partnership कर सकते है yes it's a Capricorn Taurus will go Capricorn is strong Cancer Pisces Scorpio बहुँदा strong है ये दो star sign मुझे दिख रहे है earth and we have क्योंकि ये भी Taurus की energy earth and water sign बहुँदा energy strong दिख रहे है 35-25 भी important हो सकता है let's see more who is falling in love with you love story तो मुझे लाग रही आपको date करेंगे आपके साथ time spend करेंगे maybe ये person आपको meeting करने के लिए बुला सकते है किसी तरह के कोई आपके लिए बड़ी अच्छी organize कर सकते है कोई dating point या फिर date का काफी अच्छी से organization करके आपको वहाँ पर invite कर सकते है जहां पर आप इन से बात करोगे आपके साथ चाइम spend करेगा क्योंकि ये time spend करना आपके साथ romantic बात करना इनको काफी ज़्यदा खुश करेगा इनकी soul को happy करेगा because they really wanna with the two of cups and with the ten of cups they really wanna make a family with you आपके साथ marriage करना चाते हैं आपके साथ आगे invest करना चाते हैं and we have rider definitely they will come guys काफी passionate हो रहे हैं आपको message करेंगे कोई ना कोई यादो message करेंगे आपको news receive होगी otherwise physical meeting भी हो सकती है इनके साथ आपकी we have side number 10 danger accident warning हो सकता है पहले कहीं ना कहीं इस person ने जो भी किया उस चीज़ को लेकर इनको आपकी तरफ action लेने में खत्रा तो दिख रहा है लेकिन मुझे लगए रहा है ये person suddenly आपको approach करेंगे yes इनको डर है कहीं न कहीं fair है आपकी तरफ action लेने का आपकी तरफ आने का लेकिन ये PR करते हैं we have letter again यहाँ पे मुझे message की energy दिख रही है communication आपसे करना चाहते हैं guys यहाँ तो कोई आपको letter यहाँ कोई mail receive हो सकती है online mail भी आ सकती है otherwise आपको हो सकता है यह person को letter दे सकता है लेकिन कुछ ना कुछ आपको कहना तो चाहते हैं we have number six cloud but इनको clarity नहीं है आपकी side से के आपकी क्या feelings हैं इनको लेकर उस वज़ाँ से यह चाहएद negative हो जाते हैं इनको लगता है danger है आगे हतरा है सब कुछ doubtful situation इनके लिए यह चल रही है क्योंकि यह तो आपसे love करता है guys लेकिन हो सकता है अगर यह आपको approach भी करते हैं तो अभी भी कहीं ना कहीं आपको danger होगा कि यह फिर दो बाड़ा आपके साथ connection खतम करजेगा अभी भी इनके साथ आपका काम करना यह अपने emotions invest करना अपने time को invest करना बहुत ज़्यदा doubtful है क्योंकि आप काफी confused हो सकते हो काफी चीज़े आपको unclear हैं अभी भी कहीं ना कहीं हो सकती है यह situation मुझे दिख रही है number six important है number one number ten number eleven 27 age state of person की आपकी हो सकती है number nine important दिख रहा है इस person के name का first letter के जे टी यू एम इससे start हो सकता है number ten ten काफी important दिख रहा है लेकिन यह कुछ कहना चाहते हैं आपको हम ऐसी energy दिख रही है ऐसे लग रहा है जैसे यह जो भी person है ना जो भी मैं अपता रही हो energy इनको अगर को ना के आपकी तरीफ में या आपके लिए जो भी feeling है उस पर speech भी कर दें तो यह speech भी बड़ी अच्छी कर देंगे लेकिन मुझे cheating की energy कोई भी नहीं आ रही लेकिन आपको यह चीज़े परिशान कर सकती है काफी ज़्यादा कि अभी doubts आपको हो सकते है इस person के क्योंकि एक बार जब किसी के ओपर doubt हो जए तो फिर doubt ही रहता है you know जिसने आपके साथ ऐसा किया है लेकिन यह आगे जबढ़ना चाहते है तो लाग रहा sudden approach ही होगी इनकी आपकी तरफ yes so this is your reading I hope this will resonates with you मुझे comment section में feedback जरूर दीचिएगा मैं में लोंगे आपको next reading में till then take care bye